शिप्पुरी की गुरुनानक हायर सिकेंडरी स्कूल पर छात्रों को तिलक लगाने और कलावा बांधने से रोकने के आरोप लगे हैं आरोप है कि स्कूल में पिछले काफी दिनों से स्कूल पहुशने वाले हिंदू छात्र छात्राओं को माते पर तिलक और हाथ में कलावा बांध कर नहीं आने का अनाउंस्मेंट कराये जा रहा है साथी जो विध्यारती स्कूल में कलावा बांध कर और दिलक लगा कर आता है उनके कलावे को काड़ दिया जाता है माते पर लगे दिलक को धुलवा दिया जाता है शिकायत के बाद शुक्रुबार को कुछ परीजनों ने हिंदू जागरन मंच से इसकी शिकायत की इसके बाद हिंदू जागरन मंच के कारिकरता स्कूल पहुचे उन्होंने छातरों से चर्चा की छातरोंने बताय के स्कूल में माते पर दिलक और हाथ में कलावा बांध कर नहीं आने का अनाउंसमेंट कराया जाता है इसके बाद शाम को हिंदु जागरन मंच के कारिकरताओं ने जिलाशिक शाधिकारी से इस बात की शिकायत की तो बापना मुह दोले इक लगाए नहीं देदे लगते लगाने जाने तो प्लबा लगाने लगेते आप लुद लो आप लुक्त लुदे तो लुदा लुदा, भी पूजा ओई। मैं इंदू जागरण मंच से हूँ हमारे संगडन को यह जानकारी मिली थी कि गुरू नानक जो स्कूल है उसमें बच्चों को तिलक लगा कर आने और रात पे कलावा बांद के आने से रूका जा रहा है यदि वो बांद के आते हैं तो उनके तिलक अड़वा दिये जाते हैं क हमने जाके स्कूल में जब संबन्दों बात की तो बिद्यले प्रबंदन ने भी सुविकार की आता कि यहां इस प्रकार की गड़ना होई है और आगे से नहीं होगी ऐसा उनका कहना था परन्तू बच्चों का यह कहना है कि लगाता और बंदरा इंसे अनौन्स कर रहा है कि नहीं होगा तिलक लगा के नहीं आएंगे कलावे बांद के नहीं आएंगे तो उसकी सिकायद हमने जिला शिक्षा अधिकारी में होदैसे की है गुरू नानक हाईर सेकेंडरी स्कूल है रागमिन नगर में पूल के छातरों ने स्ताफ कह दिया है कि कई दिनों पहले अनौन्समेंट की गई थी कि माथे पर तिलक लगा कर ना आएं तो वहीं आब जिला शिक्षा अधिकारी ने भी मामले को लेकर स्ताफ कर दिया है कि जांच के बाद उचित कारवाई की जाएगी पंजाब के सिरी अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद